Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब, कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत इजी तरीके से छोले और कुलचे की रेसिपी, जो कि आप घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं, परफेक्ट तरीके से। बहुत आसान तरीका मैंने बताया है। तो चलिए घर पे ही बनाते हैं छोले कुलचे, उसकी रेसिपी मैं पूरा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने छोले लिए थे। छोले मैंने वन बाउल लिया था, बड़ा बाउल, और उसको रात में मैंने भिगो दिया था। अब सुबह में मैंने अच्छे से धो के साफ़ करके अच्छा सा पानी ले लिया है। उसमें मैंने एक जो खड़े मसाले आते हैं वो मैंने डाल दिए हैं। बड़ी इलायची है, का, काली मिर्च, लौंग, और साथ में मैंने लिया है आ, स्टार फूल। अगर आपके पास नहीं हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने कर दिया है और उबलने के लिए रख दिया है। चार से पाँच सीटी अच्छे से मैं लूँगी। जब तक छोले उबलेंगे तब तक हम कुलचे की तैयारी कर लेते हैं। तो कुलचे बनाने के लिए यहाँ पे देखिए मैं गेहूँ का आटा और साथ में मैदा दोनों का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो केवल मैदे का भी यूज कर सकते हैं। गेहूँ का आटा मिलाने से थोड़ा हेल्दी हो जाता है। तो आप ये इसको हल्के हाथों से हमको मिलाना है, हैवी हाथ से नहीं मिलाना है। अब इसमें मैंने एक चम्मच मिल्क पाउडर डाला है, लगभग बड़ा चम्मच भर के, और साथ थोड़ा सा नमक डाला है। उसके बाद इसमें तो एक चम्मच चीनी डालेंगे, जो पिसा चीनी आता है उसको पीस लीजिए, नहीं तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे जो है मोयन के लिए डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। साथ में मैंने दही लिया है। दही थोड़ी सी खट्टी होनी चाहिए जिससे कि खमीर अच्छे से हो जाए। बस इसको हमें इन सारी चीज़ों को पहले आपस में मिला लेना है। उसके बाद मिलाने के बाद पूरे आटे में इसको मिलाना है। तो देखिए मैंने मिला लिया है और अब मैं इसको पूरे आटे में हल्के हाथों से अच्छी तरीके से मिला लूँगी, जिससे कि ये अच्छे से, इसमें चुटकी भर आप सोडा भी डाल सकते हैं इस तरीके से, चाहे बेकिंग सोडा हो तो बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका हमें डो रेडी करना है। तो बस डो हमें जैसे हम रोटी का डो रेडी करते हैं वैसा ही डो हमें रेडी करना है। तो चलिए डो को रेडी कर लेते हैं और अच्छे से इसको गूँथ लेना है। और उसे गूँथने के बाद हमें इसको जो है रख देना है सेट होने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए। उस उतने में ही इसमें अच्छा सा खमीर आ जाएगा। जब भी आप आटा लगाएं तो उसमें अपने फिंगर के निशान ज़रूर बना दें, जिससे कि ये अच्छा रहता है। बोलते हैं, बोला जाता है बड़ों से कि कर देना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे तब तक हमारे छोले भी उबल के रेडी हो गए। मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने चार सीटी लगाया था, ये अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब इसके मसाले की तैयारी कर लेते हैं।
छोले बनाने के लिए यहाँ पे मैंने प्याज लिया है, तीन प्याज लिए हैं, उसमें मैंने ये कट कर लिया है। और अब इधर मैं एक साइड में कढ़ाई रख दे रही हूँ और मस्टर्ड ऑयल साथ में, और उसको गर्म होने देते हैं तब तक हम मसाले तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने सूखे मसाले लिए हैं जिसमें कि धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, साथ में हल्दी है, थोड़ी कलर वाली लाल मिर्च है, इनको हमें आ, मिला लेना है। अब मैं यहाँ पे जीरा डाल रही हूँ, साथ में दो तेज़पत्ता डाल रही हूँ, उस तोड़ के डालना है, और साथ में एक दालचीनी का टुकड़ा, एक लाल मिर्च को तोड़ के डाल लिया है। ये तड़के में बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है, तो आप ज़रूर डाला करिए, स्किप नहीं किया करिए। थोड़ा हींग डाला है क्योंकि छोले जो होते हैं ना उसमें हींग ज़रूर डालिए, क्योंकि छोले हैवी होते हैं होते हैं और डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम हो। जो मसाले हमने निकाल के रखे थे, छोला मसाला मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है, वो मैं एवरेस्ट का यूज करती हूँ। आपके पास जो हो वो आप कर सकते हैं, पर एवरेस्ट का मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मेरी फैमिली को भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, टेस्ट। अब प्याज अच्छे से भून गया था, उसके बाद यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर दिया है तो मसाले, और इसको मैं अच्छे से भूनूंगी। तो यहाँ पे देखिए मसाला तब तक भूनना है जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। देखिए मसाला अच्छे से भून गया है, तो जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च का पेस्ट बनाया था वो हम यहाँ पे डाल देंगे। मसाले पहले भूनने से क्या होता है कि कलर बहुत अच्छा है। जब तक मसाले एक साइड में भून रहे हैं, मैं यहाँ पे राइस को भिगो दी थी पाँच मिनट के लिए सिर्फ। और अब मैंने घी डाला है, जीरा, लौंग, काली मिर्च और साथ में एक स्टार फूल, उनको हमें घी में डाल के पहले फ्लेवर कर लूँगी। साथ में मैं जीरा राइस भी बना रही हूँ, और आपको पसंद हो तो बनाए, नहीं तो नहीं भी बना सकते हैं, पर छोले के साथ जीरा राइस भी अच्छा लगता है, तो साथ में मैं जीरा राइस भी बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए बस चावल को मैंने डाल दिया है, थोड़ी देर चावल को भूनेंगे, बाकी और कुछ नहीं डालना है। और बस भूनने के बाद इसमें जितना चावल हमने लिया है उसका डेढ़ गुना पानी डालेंगे। जैसे कि आपने एक गिलास लिया है चावल तो डेढ़ गिलास पानी, परफेक्ट पुलाव बनेगा इससे। तो यहाँ पे मैं पानी डाल दे रही हूँ। दूसरा अंदाज़ा एक फिंगर का होता है, जो कि मैं अपनी वीडियो में काफ़ी बार बता चुकी हूँ कि आप एक पोर पानी डालिए तो भी आपका जो राइस है वो परफेक्ट बनेगा। इस तरीके से एक पोर इतना पानी होगा चावल के ऊपर से तो परफेक्ट होता है। थोड़ा मुझे कम लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने और डाल दिया। अब मैं इसमें सिर्फ फुल फ्लेम पे दो विसल करूँगी और चावल हमारे बन के रेडी हो जाएंगे। इतनी देर में देखिए मसाला भी अच्छे से भून गया है और कलर आप देख सकते हैं मसाले का कितना अच्छा आ रहा है। देखने में इतना अच्छा लग रहा है, खाने में तो आप सोच सकते हैं कितना टेस्टी बना होगा। बस यहाँ पे मसाले अच्छे से भून गए हैं, तो जो हमने बॉयल किया हुआ छोले रखे हैं उनको मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी और उसके बाद इसको मिक्स कर लूँगी। जो खड़े मसाले हैं उन्हें निकाल दूँगी। अगर इसमें रहेगा तो मुंह में आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। फ्लेवर तो पूरा अच्छे से आ चुका है।
लास्ट में मैं एक चीज़ और डालूँगी, तो बने रहिएगा वीडियो में। मैं आगे और क्या डालती हूँ जिससे कि छोले का कलर और टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे मैंने दो तीन चार मिनट पकाने के बाद मैं यहाँ पे खूब सारा धनिया डाल रही हूँ, क्योंकि जो धनिया का फ्लेवर होता है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत सब्जी का जो कलर रूप होता है, रंग होता है, सब चेंज हो जाता है। लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच मैंने चाय पत्ती लिया था, उसको अच्छे से बॉयल कर लिया था और लास्ट में छोले में मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। बस अब तो इसके बाद छोले की जान और आ जाएगी, छोले में वो बढ़ जाएगा स्वाद। बस इसको हमें दो तीन मिनट के लिए और पकाना है और हमारे छोले बन के रेडी हो जाएंगे। इसके बाद जो मैंने आटा गूँथ के रखा था, मेरी बेटी आ गई, मम्मा मैं करूँगी मैं करूँगी। मैंने कहा ठीक है कर लो। वो भी खूब कूट कूट के उसको पटक पटक के कर रही है, क्योंकि इसको थोड़ा सा पटकना पड़ता है। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से खमीर आ चुका है और ये परफेक्ट बनने के लिए रेडी हो चुका है। तो मैं यहाँ पे कलौंजी निकाल ली हूँ, साइड में धनिया पत्ता मैंने काट के रख लिया। इस तरह से इसको कम से कम थोड़ी देर के लिए दो तीन मिनट के लिए पटक दें, जिससे कि ये बहुत अच्छा बने, सॉफ्ट मुलायम हमारे जो है कुलचे बन के रेडी हो जाएं। आप इससे कुलचे भी बना सकते हैं, नान भी बना सकते हैं, जो चाहे वो बना सकते हैं। तो चलिए मैं अब बना के आपको दिखाती हूँ कितने आसान तरीका है बनाने का और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बस लगता है कि हाँ मतलब बहुत झंझट वाला काम है, इससे अच्छा फटाफट भटूरे पूरी कुछ बना लो। लेकिन आप एक बार ये बना के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आप हर बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो मैं यहाँ पे कुलचे भी बना रही हूँ और साथ में आ, मैंने नान भी बनाया, दोनों ही मैंने बनाया। आपको जो पसंद हो वो बना सकते हैं। तो यहाँ पे धनिया थोड़ी सी गीली थी तो चिपक रही थी बार बार, तो धनिया को थोड़ा सा सुखा दें क्योंकि थोड़ा सा जल्दी था तो मैंने ऐसे ही कर दिया था। आप इसको बस अब इतना ही मोटा रखना है इसको। और अब मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है और इसके ऊपर डाल दिया है। डालने के बाद ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल देंगे, दो चार बूंद इस तरीके से, ताकि इसमें जो भाप होगा ना उससे ये अच्छे से पकेगा। तो बस पानी डालने के बाद इसको इस तरीके से हमें कवर कर देना है एक दो मिनट के लिए। जब एक साइड से हो जाएगा तो हम दूसरी साइड से इसको पलट देंगे। तो अब देखिए बबल्स आ गए हैं, तो अब हम इसको पलट देंगे। पलटने के बाद एक से दो मिनट रहने देंगे और उसके बाद फिर हम अच्छे से इसके ऊपर घी लगा लेंगे। तो देखिए एक दो मिनट के लिए फिर से मैंने रहने दिया और अब ये देखिए हो चुका है। अब हम इस एक साइड से घी लगाएंगे और दूसरे साइड से भी घी लगा लेंगे। तो इस पर बहुत टेस्टी लगता है खाने में, एकदम अच्छा, एकदम सॉफ्ट मुलायम। और आप देख सकते हैं देखने में कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही प्यारा। और खाने में तो सच में बहुत टेस्टी था, एकदम अच्छा था। ये मैं पहला ही बनाई हूँ और उसके बाद जो बनाई थी वो भी बहुत अच्छे फूले फूले बन गए थे, बहुत अच्छे बने थे। तो एक साइड में मैं ये बना रही हूँ और दूसरी साइड में मैंने लोहे का तवा भी रख दिया है, उसके ऊपर मैं नान भी बना के आपको दिखाऊंगी।
नान को बेलने के बाद एक साइड से मैंने पानी लगा दिया था, उसके बाद तवे पे डाल दिया था। एक साइड सिकने के बाद उसको पलट दिया है और इस तरीके से इसको सेक लेंगे। इसमें भी आप कलौंजी चाहे आप आ, काला तिल हो, कोई सा भी चीज़ हो आप लगा सकते हैं। इस तरह से घुमा घुमा के इसको सेकना है। ये बहुत अच्छे से फूल जाता है, बहुत अच्छा बनता है। देखिए कितना अच्छा बन गया है, एकदम फूल गया है। जब इधर से सिक जाए तो इसको आप चमचे से निकाल ले, देख सकते हैं। कोई कह सकता है कि घर में बनाया है, बहुत ही परफेक्ट बना है। अब इस पर हम घी लगा देंगे और जो है इसको सर्व कर देंगे। देख सकते हैं आप, बहुत अच्छा बना, आप भी ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो लंच है बन के रेडी हो गया है और इतनी देर हो गई थी लंच में आज, तो जो है मैं यहाँ पे राइस रखना ही भूल गई थी जो मैंने राइस बनाया था। लेकिन चलिए ठीक है, यहाँ पे देखिए मैं आप सबको पहले खिला रही हूँ, कितना अच्छा बना है, बहुत टेस्टी बना है। और यहाँ पे मैं फिर उसके बाद सबको खिलाती जा रही हूँ, बनाती जा रही हूँ। और यहाँ पे दूसरा भी मैंने उसी तरीके से बना लिया है। इस पे मैंने कलौंजी और साथ में धनिया पत्ता भी डाला है, तो ये भी और सुंदर लग रहा है देखने में। आप सबको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर करिएगा। आप सब मेरी वीडियो कहाँ से देखते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।